Jai Hind दोस्तों। देखिए आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि India Post gds के बारे में। आप लोगों को पता होगा दोस्तों कि भारतीय डाक विभाग में यानी इंडिया पोस्ट में ग्रामीण डाक सेवक के लिए दोस्तों बम्पर पदों पर वैकेंसी बहुत जल्द आ रही है। तो इस वीडियो में हम बताएंगे कि कौन-कौन भर सकते हैं, कब से इसका अप्लाई होगा, अप्लाई डेट वगैरह भी बताएंगे, इस बार क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांग रहा है और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि इस बार सिलेक्शन का जो प्रोसीजर है वो क्या रहेगा, क्या टेंथ के परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन होगा, क्या क्या होगा, सारा ए टू जेड यहां पर आपको जानकारी देंगे। तो आप लोग वीडियो पर कंटिन्यू लास्ट तक बने रहिएगा। देखिए दोस्तों हम लोग बात कर रहे हैं India Post gds के बारे में, ग्रामीण डाक सेवक के बारे में, जैसा कि ऊपर में आप लोगों को दिख ही रहा है। टोटल पोस्ट की बात करेंगे, टोटल लगभग कितना सीट इस बार आ सकता है, तो देखिए आपका जो सीट रहेगा थर्टी के यानी तीस हजार से ऊपर ही आप लोगों का यहाँ पर पोस्ट आने की संभावना है। ठीक है, सीट बढ़ भी सकता है, घटने का कोई चांस नहीं है। ठीक है, इसके बाद योग्यता का बात करेंगे, केवल दसवीं पास, यदि आपने मैट्रिक पास कर रखा है किसी भी बोर्ड से तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं इजीली। समझ में आ गया। अभी योग्यता से संबंधित और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इतना जान लीजिए कि यदि आप मैट्रिक पास हैं, CBSE board, Jharkhand board, UP, Bihar, कहीं से भी आपने पास किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। समझ में आ गया। अब बात करेंगे इसको भरने में आपको कितने पेमेंट करने पड़ेंगे, कितने पैसे देने होंगे। तो ध्यान दीजिए, यदि आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना होगा, एक सौ। ठीक है, यदि आप एससी और एसटी कैंडिडेट हैं तो आपको इस पे पैसे नहीं देने होंगे, इनका फॉर्म फिलअप में पैसा नहीं लगता है। समझ में आ गया। अब बात करेंगे दोस्तों कि एज लिमिट कितना मांगता है, इस पे उम्र सीमा क्या होना चाहिए। तो समझिए, जब भी दोस्तों ये वैकेंसी आ रहा है तो लास्ट डेट जब इसका फॉर्म भरने का होगा उस दिन से आपका एज काउंट करेगा। जिस दिन आपका फॉर्म अंतिम तिथि होगा उस दिन एज काउंट करेगा। जनरल कैटेगरी का 18 टू 40 इयर्स, 18 से 40 साल। यदि आप ओबीसी में हैं तो 18 से 43 साल, 18 टू 43। यदि आप एससी एसटी हैं तो 18 टू 45, इनको 5 साल का एज में छूट भी मिल जाता है, तो 18 से 45 साल। ये होता है दोस्तों एज लिमिट जो ग्रामीण डाक सेवक में बेसिकली मांगता है। यहां तक समझ में आ गया। अब बात करेंगे हम लोग कि देखिए योग्यता की इंपॉर्टेंट पॉइंट, कुछ यहां पर महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर हम लोग बात करेंगे जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से संबंधित यहां पर होने वाला है। ध्यान दीजिए। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपका टेंथ पास होना जरूरी है। आपने मैट्रिक पास कर रखा है तो आप इसको भर सकते हैं। दूसरा चीज है कि मैथ प्लस साइंस आपका होना चाहिए, और ऐसे जो भी विद्यार्थी टेंथ करता है उसका टेंथ में मैथ और साइंस तो रहता ही रहता है, तो मैथ साइंस होना चाहिए, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसके बाद दोस्तों कि लोकल लैंग्वेज का जानकारी होना चाहिए। जिस क्षेत्र से आप फॉर्म को भरने जा रहे हैं उस क्षेत्र का लोकल भाषा आपको आना चाहिए। जैसे यदि हम आसाम से भर रहे हैं तो मुझे असमी भाषा आनी चाहिए। ठीक है, यदि केरला, कर्नाटका वगैरह से भर रहे हैं तो आपको कन्नड़, तेलुगु, इस सब भाषा का ज्ञान होना चाहिए। गुजरात से भरोगे तो गुजराती आनी चाहिए, समझ में आ गया। बंगाल से भरोगे तो बंगाली आना चाहिए। यानी जिस क्षेत्र से आप फॉर्म को भरने जा रहे हैं उस क्षेत्र का लोकल भाषा का ज्ञान आपको होना चाहिए। तो आप फॉर्म कहाँ से भरोगे? आप जिस भी क्षेत्र से रहने वाले हैं उस क्षेत्र से ही आप फॉर्म को भरिएगा, ठीक है। यदि आप यूपी, बिहार, राजस्थान, दिल्ली वगैरह से हैं तो हिंदी भाषा तो सबको आता है, तो हिंदी में आप भर सकते हैं। इसके बाद साइकिल की जानकारी, यानी ये तो बहुत छोटी सी बात है कि साइकिल चलाना कौन नहीं जानता, तो साइकिल चलाने का नॉलेज आपके पास, मतलब साइकिल चलाना आना चाहिए, ठीक है। अब बात करेंगे कि सैलरी, इस पे वेतन आपको कितना दिया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, इस पे दो तरह का पॉइंट होता है। एक है बीपीएम, बीपीएम का मतलब होता है ब्रांच पोस्ट मास्टर, ठीक है। इस पे आपका ट्वेल्व थाउजेंड रहेगा स्टार्टिंग सैलरी, ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। इसके बाद एक होता है ABPM, assistant branch post master, और एक होता है डाक सेवक, इस पे आपका दस हजार यानी टेन थाउजेंड इस पे पेमेंट मिलता है। अब विद्यार्थी पूछते हैं कि क्या ये परमानेंट सैलरी है या आगे चल के बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, तो अभी हम बताएंगे, ध्यान से इस वीडियो को देखते जाइए। इतना बेसिकली पेमेंट इस पे मिलता है। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, हम जो आपको बताने जा रहे हैं ये सबसे जरूरी है जॉब प्रोफाइल। इसके बाद आपको बताएंगे पोस्टिंग कहाँ होगा, प्रमोशन होगा कि नहीं, अप्लाई कब से होगा। तो सुनिए, तो इसको भी जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन दोस्तों आप लोग हमेशा मुझे कमेंट करते हैं कि सर अभी बहुत सारा वैकेंसी आ रहा है, जैसे कि रेलवे निकाल रही है, एसएससी निकाल रही है, तो हर एग्जाम का यदि आप सिलेबस देखोगे तो उसमें मैथमेटिक्स तो रहेगा ही रहेगा, भले रेलवे हो, एसएससी हो, बैंक हो, पुलिस हो, कुछ भी हो, सब में दोस्तों मैथ से क्वेश्चन आता ही आता है। तो यदि आपके पास एक मैथ का अच्छा किताब नहीं है तो आप मैथ का एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाओगे, क्योंकि एग्जाम में शॉर्टकट ट्रिक यूज करना पड़ेगा। तो मैथ के लिए दोस्तों आपको एक अच्छा सा किताब लेना जरूरी है। तो इसके लिए दोस्तों आप लोग पूछते हैं ना कि सर एक अच्छा सा बुक का बता दीजिए आप ही, मैथ का कौन सा किताब खरीदें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैथ का एक अच्छा सा किताब बता देते हैं, इसके बाद आपको इसके बारे में हम जानकारी देंगे। तो चलिए सबसे पहले किताब देखते हैं।
देखिए दोस्तों, आप लोग हमेशा पूछते हैं कि सर कंपटीशन की तैयारी के लिए मैथ का कौन सा बुक पढ़ें, तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को एसके यानी श्री कृष्ण पब्लिकेशन का बुक ले लेना है। इस पे क्या है कि अंक गणित और एडवांस दोनों इस पे दिया गया है, जो कि मैथ का शॉर्टकट ट्रिक का यूज किया गया है इस पे बहुत ज्यादा, ठीक है, जो कि आपका एसएससी, रेलवे और अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बेस्ट होगा। और इस बुक की खासियत क्या है दोस्तों कि इस पे तैंतीस सौ से ज्यादा आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ अभी तक का एसएससी, रेलवे में और पुलिस में जितना भी तरह का कॉम्पिटेटिव एग्जाम में प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसका शॉर्टकट ट्रिक से आपको इस पे आंसर भी देखने को मिलेगा कि कैसा क्वेश्चन आया था, उसको शॉर्टकट ट्रिक से आप कैसे बना पाइएगा। तो इस बुक की बहुत सारी खास बातें हैं दोस्तों, ठीक है, और इस पे गलती होने की कोई संभावना नहीं है, काफी अच्छा कलेक्शन इस पे मिल जाएगा। और ये बुक जो दोस्तों इंग्लिश मीडियम वाले विद्यार्थियों के लिए भी उपलब्ध है, आप देख सकते हैं स्क्रीन में। तो आप इसको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से भी आप इसको खरीद सकते हैं, या फिर आप इसको नजदीकी किताब दुकान में जाकर के मार्केट से भी ले सकते हैं।
तो दोस्तों आप लोगों ने बुक तो देख लिया, अब बात करेंगे कि जॉब प्रोफाइल, इस पे काम क्या करना होगा।
देखिए दोस्तों, यदि बात करेंगे जॉब प्रोफाइल की तो ध्यान दीजिएगा, इस पे आपका जो बीपीएम वाला पोस्ट है ये है ब्रांच पोस्ट मास्टर। इस पे आपको ऑफिस में रहना है, ठीक है, और काम करना है, जैसे कि जमा निकासी वगैरह जितना भी काम होता है, टिकट बेचना है, ठीक है, और जो भी डाक वगैरह आएगा उसको कहाँ भेजना है नहीं भेजना है, ये सारा काम ब्रांच पोस्ट मास्टर करते हैं। और ए बी पी एम जो होते हैं उनका भी दोस्तों यही काम होता है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों जो डाक सेवक वाला पोस्ट है इसका काम है दोस्तों आप लोगों का डाक का डिलीवरी करना। डाक को क्या करना है, इधर उधर जहाँ जहाँ पहुँचाना है वो डोर टू डोर दोस्तों जा करके डाक डिलीवर करना होगा। ये दोस्तों हो गया जॉब का प्रोफाइल। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर पोस्टिंग की लोकेशन कहाँ होगी, आपकी नौकरी इस पर कहाँ होगा, डाक सेवक में या ब्रांच पोस्ट मास्टर में। तो देखिए आप जिस भी पोस्ट में दोस्तों अप्लाई करोगे, जिस भी पोस्ट ऑफिस के लिए अप्लाई कीजिएगा, मानते हैं आप कि पंद्रह पोस्ट के लिए अप्लाई कर दिए, ठीक है, तो जो भी पंद्रह पोस्ट ऑफिस होगा उसी में से कहीं भी आपका नौकरी इस पर मिल जाएगा दोस्तों। तो अप्लाई करते समय ही आप देख लीजिएगा कि आपको कहाँ पर नौकरी करना है, कहाँ पर आपका सिलेक्शन होना है, तो आप उस हिसाब से दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर अगला पॉइंट है कि प्रमोशन या सैलरी इंक्रीमेंट होगा कि नहीं। तो देखिए दोस्तों इस पे प्रमोशन भी होगा और दोस्तों आपका सैलरी भी बढ़ेगा। ये सैलरी आपका परमानेंट सैलरी नहीं है, सैलरी दोस्तों आगे चल के आपका बढ़ भी जाएगा, समझ में आ गया। तो इस पे डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम वगैरह दे करके, विभागीय जो एग्ज़ाम होता है दोस्तों वो दे करके आप ऊंचे ऊंचे पदों पर जा सकते हैं, आपके लिए काफ़ी अच्छा मौका है। अप्लाई डेट की यदि बात करेंगे दोस्तों, देखिए यदि अप्लाई डेट की बात की जाए तो इसका फॉर्म कब से भराएगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, इसका फॉर्म कब से भराएगा। तो इसका फॉर्म दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिएगा, जनवरी, ठीक है, फरवरी और मार्च, ठीक है दोस्तों। जनवरी तो लगभग ख़त्म होने होने को है और चर्चा में चल रहा था कि जनवरी में ही फॉर्म आएगा, लेकिन नहीं आया। फरवरी में दोस्तों बहुत ज़्यादा संभावना है कि फॉर्म आपका फरवरी मंथ से अप्लाई होना चालू हो जाएगा। यदि फरवरी तक में नहीं आया तो मार्च में तो एकदम कंफर्म हंड्रेड परसेंट दोस्तों वैकेंसी आप लोगों का आ जाएगा, लेकिन फरवरी तक में दोस्तों वैकेंसी आने की बहुत संभावना है। तो वैकेंसी दोस्तों बहुत जल्द आएगा, फरवरी तक में दोस्तों आप लोगों को भर्ती इसका देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और जैसे ही भर्ती आ जाएगा हम आप लोगों तक वीडियो बना करके दोस्तों बता देंगे। तो दोस्तों आप लोग क्या कीजिएगा, चैनल को अभी से फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, ताकि जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम आप लोगों तक इन्फॉर्मेशन दोस्तों देते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।